अब Jammu एयरपोर्ट पर उतर सकेंगे बड़े हवाई जहाज। बेली चिराना इलाके में नए टर्मिनल भवन का काम जल्द होगा शुरू। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India के अधिकारियों ने बताया कि Jammu एयरपोर्ट अब बड़ी एयरबस के लिए तैयार है। नए रनवे से वाटर कैनन सैल्यूट के साथ इंडिगो की पहली फ्लाइट रवाना की गई। Jammu एयरपोर्ट अब बड़ी एयरबस की उड़ान के लिए भी तैयार है। वायुसेना और एयरपोर्ट अथॉरिटी के इस संयुक्त रूप से इस्तेमाल होने वाले हवाई अड्डे पर नए रनवे से वाटर कैनन सैल्यूट के साथ इंडिगो छह ई एक सौ सैंतीस फ्लाइट को रवाना किया गया। एयरलाइंस चाहे तो अब 225 यात्री क्षमता वाली एयरबस 321 की सेवाएं शुरू कर सकती है। वर्तमान में एक सौ छियासी यात्री क्षमता वाली एयरबस 320 को ही एयरपोर्ट पर उतारा जा रहा है। एयरपोर्ट के रनवे को 6700 फुट से बढ़ाकर 8000 फुट लंबा किया गया है। नए रनवे से पहली उड़ान के साथ ही अब हवाई अड्डे की क्षमता बढ़ गई है। खास बात यह है कि Jammu एयरपोर्ट रनवे विस्तारीकरण परियोजना के तहत एयरबस 321 के लिए टर्न पैड तैयार किया गया है। वहीं बेली चिराना क्षेत्र में नए टर्मिनल भवन का काम जल्द शुरू करने की तैयारी है। एयरलाइंस इस बड़े रनवे और सुविधाओं के अनुरूप सेवाएं शुरू कर सकती है। Jammu एयरपोर्ट प्रबंधन के अनुसार रनवे विस्तारीकरण को वायुसेना, एमईएस और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने संयुक्त रूप से अंजाम दिया है। और बेली चिराना में Jammu हवाई अड्डे के नए टर्मिनल भवन के निर्माण के साथ ही Jammu Kashmir के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाएगी, जिसका काम जल्दी शुरू किया जाएगा। और रनवे से पहली उड़ान के लिए विमान को वाटर कैनन सैल्यूट दिया गया। दोनों तरफ से दमकल वाहन से पानी की बौछार की गई, जिसके बीच से विमान निकाला गया। और इसी बीच में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भी ट्वीट के माध्यम से जानकारी व शुभकामनाएं दी।